So guys, जो succession होता है, वो भी दो type का होता है एक होता है primary succession, successions are of two type One is the primary succession and the another one is the secondary succession नाम से ही पता चुड़ रहा है primary मतलब first and secondary मतलब second Primary succession का क्या मतलब होगा कि एक ऐसी location पे हो रहा है एक ऐसी place पे हो रहा है जहां पे उससे पहले कभी भी कोई biotic community नहीं exist की है No biotic community has exist before उससे पहले कोई भी biotic community उस जगा पे exist नहीं की है लेकिन secondary succession कहा होगा जहां पे पहले biotic community present थी biotic community was present before मतलब क्या है दोनों का मतलब देखते हैं अगर हम एक area ले एक bear area दोनों ही होगे कहां पे bear area में ही होगे लेकिन primary succession कहां पे होगा ऐसी जगा पे जहां पे अभी अभी जो lava है वो cool down हुआ है जो volcano है या फिर volcano है या फिर lava है वो just cool हुआ है या फिर यह कहां पे होगा इगनीशियस rocks पे होगा ठीक है ऐसा कोई पत्थर जो lava था लेकिन वाप क्या हो गया बिल्कुल solidified form में rock बन चुका है तो एसी जग पे क्या ओरे पहली बार species आगे क्या है यहां पे पहले काँपी species exist करती नहीं करती यहां पे प्रीमती सक्सेशनि हो सकता है यहां पे पहली कभी नहीं थी 지금 coming to the first part यहां पर क्या आएगी community आएगी तो ऐसे को हम क्या बोलेंगे primary succession तो primary succession में ज्यादा time लगेगा या कम time लगेगा obviously यहां पर ज्यादा time लगेगा क्यों कि लिए यहां पर हमें सब कुछ develop करना पड़ेगा सॉइल को develop करना पड़ेगा moisture लाना पड़ेगा oxygen का content सब content यहां पर शुरू से शुरूबात होगी उस area में तो यहां पर जो है यह वाली जो जगा है इधर succession करने के लिए लगपक हमें thousand years लग जाएंगे 100 से thousand years लग जाएंगे यहां पर succession होने में वहीं अबर दूसरी तरफ हम बात करें secondary succession की तो secondary succession एक ऐसी जगा है जहां पर बायोटिक कम्यूनिटी पहले exist करती थी तो क्या हुआ कि वो जो बायोटिक कम्यूनिटी है वो अब वहां पर नहीं है तो उसके reasons क्या हो सकते है फ्लर हो सकते है, earthquake हो सकते है वहाँ पर region रीजन जो है earthquake होसकता है यहा फिर forest why इन सभी रीजन की वज़े से यहां पर बायोटिक कम्यूनिटी एकजिस्ट नहीं करती थी लेकिन पहले महाँ पर कम्यूनिटी एकजिस्ट करती थी तो यह बायोटिक बाइयोटिक ली फॉर्टाइल ही एडिया है यो के लिए बहाँ पर पहले एक्जिस्ट कर चुकी है बाइयोटिक क्यमिनुटी तो यह कैसा होगा बाइयोटिक फॉर्टाइल होगा तो यहां पर बापिस सक्सेशन करना as compared to primary succession very easy होगा. यहाँ पर चो succession है वो within 50 या फिर 200 years में हो जाएगा. वहीं यहाँ पर कितना time लग रहा है? 100 से 1000 years लग रहे हैं. 50 years किसको बनने में लगेंगे? किसी grassland को बनने में लगेंगे और वही 200 years किसको बनने में लगेंगे? किसी forest को बनने में लगेंगे, तो यह उते हैं दो टाइप के succession, primary succession and secondary succession, primary succession takes longer time, while secondary succession takes shorter time, in secondary succession the soil is fertile, but in primary succession आपको soil को fertile बनाना पड़ेगा, वहापे आपको पहने soil लेकर आनी पड़ेगे, तो वहाँ पे जो है, बहुत slow process होता है, लेकिन ये जो secondary succession है, यहाँ पे जो succession का rate है, वो faster rate होता है,